महाभारत की बहुत सारी कथाएं आपने सुनी होगी, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि महाभारत की लड़ाई और महाभारत का युद्ध जो है किस जगह पे हुआ था? नहीं ना। आज हम आपको दिखाएंगे। अभी आप देखिए जिस जगह पे हम खड़े ये एक अखाड़ा है। ये वही अखाड़ा है जहां पे महाभारत काल में महाभारत में पांडवों की लड़ाई कौरवों से हुआ करती थी। पहले इस जगह की खूबसूरती आप देखिए। देखिए जहां तक आपकी नजरें जाएंगी चारों तरफ से ये अखाड़ा जो है पूरी तरह से ऊंची ऊंची पहाड़ियों से घिरा हुआ, जिसका पहले अद्भुत नजारा आप देख लीजिए। आप देखिए कि राजा महाराजा का अखाड़ा भी किस प्रकार से पांच पहाड़ियों के बीच में हुआ करता था। फिलहाल इस अखाड़े की क्या विशेषता है, यहाँ पे कौन कौन लड़े, क्या क्या घटनाएं घटित हुई, कौन हारा कौन जीता, कितने दिन लड़ाई चली, इस पे विशेष चर्चा करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हाँ आपका भी स्वागत है।
अच्छा, हम लोग जहाँ पे खड़े ये क्या है?
ये जरासंध का अखाड़ा है।
जी
अट्ठाईस दिन युद्ध हुआ था ना?
हम्म
अट्ठाईस दिन युद्ध हुआ।
अट्ठाईस दिन भीम और जरासंध की लड़ाई हुई थी इसी जगह पे।
हम्म, इसी जगह पे है। हम्म।
कहते हैं कि जब कृष्ण भगवान सत्रह बार उस लड़ाई किए थे,
सत्ताईस सत्ताईस बार।
हम्म।
पहले लड़ाई किए थे कृष्णा और जरासंधा का, तो चक्रवर्ती सम्राट को ये इच्छा हुआ कि मैं इसको ही कैद कर लूं, कृष्णा को ही, क्योंकि कहा गया था कि तुम सौ राजा को बंद कर लोगे तो अमर हो जाओगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस आकांक्षा में वो कृष्ण से ही टकरा गया।
हम्म।
तो कृष्ण तो हर युक्ति के उपाय हैं।
हम्म।
उन्होंने भाई को लाया, पांचों भाई को ब्राह्मण के भेष में, और कहा कि तुम डिसाइड कर लो किससे तुमको लड़ना है, select any one of the five whom you want to fight.
हम्म। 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 hmm. hmm.
लेकिन जरासंधा भी तो कृष्ण का, शंकर का भक्त था, जान लिया कि ये यहाँ पे धनुष का निशान बोल दिया कि ये तो क्षत्रिय हैं, लेकिन चलो तुमने मांगा है तो चलो नकुल को तो ऐसे ही ढकेल दूंगा मर जाएगा, भीम ही जरा लग रहा है कि हमसे टकरा लेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही इलाका चुना गया लड़ाई के लिए।
हम्म।
क्या भैया, 28 दिन मल युद्ध चलता रहा, जहां दो टुकड़े में भीम ने चीर दिया था जरासंधा को, दो टुकड़े में।
हम्म। दो टुकड़े में चीर दिया था। हाँ।
आप सामने जो पर्वत देख रहे हैं, यही पर्वत है जिसमें निन्यानवे हजार राजाओं को कैद कर दिया था जरासंधा ने।
हाँ, हाँ।
ये काल कोठरी हुआ करता था, काल गिरा राजा को पकड़ के लाता था, इसमें बंद कर देता था।
हम्म। हम्म।
मात्र एक राजा बच रहा था, वो कृष्णा थे।
हम्म।
अगर supreme personality god head lord Krishna को बंद कर लेता तो अमृतत्व को प्राप्त कर लेता।
हम्म।
बगल में एक पहाड़ है वैभारगिरी पर्वत, इसके ठीक बगल में वहां पूजा करने जाता था महाकाल की।
हम्म।
ये मान्यता है। आज इसको कहते हैं क्या पटाते हैं, आप स्थानीय हैं, जानते हैं बहुत ज्यादा।
यहाँ इसके दूध और चंदन से पटाते हैं जरासंध ने
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ।
हम्म।
दूध और चंदन से अखाड़े को पटाते हैं।
अच्छा, ये जो अखाड़ा है इस पे किसकी किसकी लड़ाई हुई थी?
भीम और जरासंध की लड़ाई हुई।
कितने दिन चली थी?
अट्ठासी अट्ठाईस दिन तक चली।
28 दिन तक चली थी।
जी हाँ।
अच्छा, लड़ाई में कौन जीता?
भीम ने जीता।
कैसे?
जरासंध को मारे वही भीम दो टुकड़ा करके सत्ताईस बेरा उसको दो टुकड़ा किए।
हम्म हम्म कैसे मारे? 27 बार।
उसमें सत्ताईस बेरा में ज्वाइंट हो जाते थे।
हाँ।
तो भगवान कृष्ण इसी जगह पे खड़ा होकर उसको एक लकड़ी तोड़कर इशारा किए कि एक इधर फेंको एक इधर फेंको तो मारे जाएंगे।
हाँ। हाँ।
उस ढंग से मारे।
मतलब क्या कहानी बताई, अखाड़ा में जरासंध और भीम की लड़ाई टोटल 28 दिनों तक चली।
भीम दिन तक चली।
हाँ।
हाँ सता
और दूसरी बात यह है, जो मतलब बाबूजी कहा करते थे कि दिन को लड़ाई होती थी और रात को भीम और जरासंधा दोनों राइवल चीर प्रतिद्वंदी एक थाली में खाते थे।
हाँ। हम्म। हम्म। अरे जब
कहते हैं युद्ध की नीति को बिल्कुल एकदम प्योर ढंग से अपनाया जाता था कि लड़ाई के समय लड़ाई
हम्म मतलब लड़ाई के समय लड़ाई और बाकी छुट्टी के समय में बैठ के प्यार मोहब्बत बांटते रहिए एक दूसरे के साथ।
बांटते रहे, एक साथ एक ही थाली में खाते थे और दिन में जान रहे थे कि लड़ाई होना है।
हम्म
और 28 दिन धक्का मुक्की होने के बाद भी दिल से ये कहते हैं क्रोध नहीं उठ रहा है, तो इससे बड़ा साधु और कौन हो सकता है।
हम्म हम्म टोटल 28 दिनों तक जो है क्रिस जरासंध की लड़ाई भीम के साथ हुई।
जी जी।
हाँ फिर भीम क्या किए थे?
अट्ठाईस दिन। भीम ने उसको दो टुकड़ा करते थे तो फिर आकर ज्वाइंट हो जाते थे।
हम्म हाँ हाँ कितने बार?
ऐसा ऐसा फेंकते थे। मगर सत्ताईस बार।
सत्ताईस बार।
हाँ उसको दो टुकड़ा
मतलब भीम ने जरासंध को सत्ताईस बार दो टुकड़ों में फाड़ दिया सीधा।
दो टुकड़ा कर हाँ।
और फिर जुट जाता था दोनों के।
अट्ठाईसवां बेरा में कृष्ण हाँ दोनों दो ज्वाइंट ज्वाइंट हो जाते और फिर हाँ जुट कर लड़ने लगते थे फिर।
मतलब ऐसे तोड़ के फाड़ के आदमी को फेंक दिए और फिर आदमी जुट जाता था। हाँ फिर?
फिर उसने कृष्ण भगवान ने बताया एक लकड़ी तोड़कर कि एक इधर फेंकना है एक इधर फेंकना है तो फिर वो मारा गए जरासंध।
हम्म हम्म। मतलब श्री कृष्ण के इशारे पे भीम ने जरासंध को दो टुकड़ों में फाड़ा और दोनों को अलग अलग फेंका ताकि जुटे नहीं।
इशारे पे मारे मारे गए।
ये लड़ाई समाप्त हो गई।
जी हाँ समाप्त
मतलब इस अखाड़े की एक खासियत है, कहानी है कि इसमें भीम और जरासंध के बीच लड़ाई हुई, जिसमें भीम जो है अंतोगत्वा जीत गए।
यही है। जी।
चलिए, बाकी मुझे लगा कि महाभारत काल से जुड़ी इस मिट्टी की खूबसूरती आपको दिखाना चाहिए कि किस प्रकार से पाँच पहाड़ियों से घिरा हुआ ये अखाड़ा, जहाँ पे एक समय महाभारत के समय में जरासंध और भीम के बीच जो है लड़ाइयाँ हुई थी, जिसमें 28 दिनों के बाद भीम जो है जरासंध को दो टुकड़ों में फाड़ करके अपनी जीत हासिल किए थे। चलिए, बात बाकी है, छोटा सा हमारा प्रयास राजगीर से इस वीडियो को दिखाने का था। हाँ।
पाँचों पहाड़ से घेरा हुआ पहाड़ी।
हम्म।
पाँचों पहाड़ का अलग अलग नाम है।
हाँ।
उस पहाड़ी का नाम है विपुलाचल सामने वाला का सामने वाला का।
किसका? सामने वाला का? अच्छा हाँ।
दूसरा पहाड़ी का नाम है रत्नागिरी तीसरे पहाड़ी का नाम है उदयगिरी और चौथे पहाड़ी का नाम है सोनगिरी और ये पांचवा पहाड़ी का वैभारगिरी।
हाँ। हाँ। अच्छा।
पाँच पाँचों पहाड़ से घेरा हुआ है अखाड़ा।
व्यवहार गिरी। हम्म। चलिए, बाकी भीम के अखाड़े से तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे जो बिहार के राजगीर में है। अगर आप भी इस, इस खूबसूरती को देखना चाहते हैं या आप इस जगह को देखना चाहते हैं तो फिर आपको बिहार के नालंदा ज़िले के राजगीर में आना पड़ेगा, जिसे मुख्यमंत्री के गृह जिला के नाम से भी जाना जाता है। बात बाकी पूरी वीडियो देख आपका विचार क्या कहता बताइएगा। जय हिंद।